भागलपूर सुल्तान गंज की अजगैविनाथ धाम में विश्व प्रशिद श्राबनी मेला के शुरुवाद गुरुवार को होगी रसकी तयारी को लेकर जिलाप्रशासन की निर्देश पर युद्धी अस्तर पर गंगा घाट इवं कच्ची कावरिय पत में कारेश चल रहा है वही सावन को लेकर जगैविनाथ में विविने जगों से आने वाले कावरियों जथा की भीर गंगा घाट पर उमडने लगी है जबकि कावर और पूजन सामगरी की दुकान में सच धश कर तयार है इधर शापनी मीला को लेकर कावर दुकानदार का कहना है कि कोरोना महामारी के कारण दो वर्ष्टों तक मीला नहीं लगा था जबकि सरकार की अनुमती पर इस वर्ष के शापनी मीला को देखते हुए कावरियों की भीर अजगैविनाथ धाम में जुटने लगी है बतादे कि 14 जुलाई को सुल्तानगन जहाज घाट में शापनी मीला कभावी उद्गाटन कारिकरम आयोई चित होगा रिसके लिए कारिकरम अस्थल पर उद्गाटन मंच और पार्किंग अस्थल की वैवस्था धिकारियों की देखरेक में तेजी से जारी है भागलपूर के शाक्चत थाना चेत्र आंतरगर्द भिकनपूर त्री मुदी चोक से पुलिस ने दो संदिक वाइक सवार युवक को देशी पिस्टॉल के साथ सुम्बार की अहले सुभा गिरफतार कर लिया पुलिकर बताया जारा है कि गिरफतार की गई युवक संबार की एहले सुभा बरहपुरा की ओर से आ रहे थे तभी उन्हें देखते ही पुलिस को शक हुआ उसके बाद दोनों युवक पुलिस को देखकर तेजी से भागने लगे लेकिन पुलिस ने पीछा कर दोनों युवक को दबोच लिया जबकि पकड़े गई युवकों के पास से पुलिस ने देशी कटा एक जिन्दक कार्टूस और एक होका के साथ काले रंग की पुलसर मोटर साइकिल भी परामत की है वहीं पकड़े गई युवक की पहचान भिकरपूर गुम्टी नमबर 3 निवासी राजा और अक्वर के रूप में हुई है इसर मामले को लेकर पुलिस ने बताये कि सोंबार की एहले सुबह बरहपूरा की ओर से आ रहे दो युवक को शक होने पर रोका गया लेकिन वे दोनों बाइक से भागने लगे रसके बार पीछा कर दोनों बदमाशों को हतियार के साथ गिरफतार कर लिया गया पुलिस ने कहा कि ये लोग हतियार का भाय दिखा कर ट्रेंज से आने जाने वाले राहकिरों से लूट पाट की घटना को अंचाम देते थे जबकि सोंबार को भी दोनों इसी इरादे से हतियार लेकर भोलानाग पूल की ओर चा रहे थे लेकिन समय रहते पुलिस ने इनके मनसुबों पर पानी फेर दिया वहीं पुलिस दोनों इवक से पूस्ताच कर उनके पुराने आपरादिक रिकॉर्ट भी खांगालने में जूटी है भागलपूर के नगर बधायक अजित शर्मा ने सोंबार को नबकच्या के खगड़ा में बंद पड़े आयुर्वेदिक स्वास्ति केंद्र का निरक्षन करने पहुचे जहां जीर शर्मा ने वहां की आव्विवस्था को देखकर राज्य सरकार पर जम कर निशाना साथते हुए कहा कि एक समय यह स्वास्ति केंद्र अस्तित्व में था और यहां इलाके के लोगों को सुब्धा प्रदान की जाती थी लेकिन पिछले कई सालों से सरकारी उपेक्षा के कारण ही अस्पताल बंद है कॉंग्रिस पिधान मंडल दल की निता जेश शर्मा ने कहा कि किसी भी सरकारी संस्थान के लिए मौसूदा समय में जमीन मिल जाना एक बड़ी बात होती है लेकिन इस केंदर के पास जमीर और भवन होने की बाग भी नितीश शरकार और स्थानी जन प्रतिनीदी की उदासिंता के कारण आयूरवेदिक अस्पताल बधाल आवस्था में है साथ ही उन्होंने राज्जी सरकार से अस्पताल को जल शुरू करवाने की मांग करते हुए कहा के अस्पताल चालू होने से आसपास के लोगों के साथ आने जगों से आने वाले लोगों को भी स्वास्ते सुबधा मिलेगी इसके अलावा बिधायक ने इस मामले को बिहार के स्वास्ति मंत्री मंगल पांडी के समक्ष रखने की बात कही मौकी पर बड़ी संक्चा में ग्रामीन मौचूर थे करूंगा और यह लोग कहते हैं कि मिले थे तो यह लोग जिला परिशद के अधीन है तो अधीन किसी के नहीं होता है सब सरकार के अधीन है और मैं चाहता हूं कि मैं यह आवेजन जब आएगा तो हम अंगल पांड़ी से मिलके इसको चालू करानिया काम करेंगा इन दिनों रेलवे ट्रक पर दुर घटना होना जैसे आम बात हो गई हो जिसमें अकसर लोग अपनी जान भी गवाद देते हैं लेकिन अकसर ट्रेन की चपेट में आने वाले लोग खुद ही इस तरह की घटना और अपनी मौत के लिए जिम्मेदार होते हैं ताजा मामला भागलपूर के बवरगंस थाना चेतर अंतरगर्द वारसली गंश इस्तित रेलवे ट्रेक का है जहां सोंबार को मुबाइल से बात करता हुआ एक युवक रेलवे ट्रक पर चल रहा था तभी पीछे से आ रही हमसफर एक्सपेट में आने से युवक की मौके पर ही मौत हो गई बताया चुआ रहा है कि युवक कान में एयरफोन लगा कर बात कर रहा था और स्पीच उसे ट्रेन की आवास सुनाई नहीं पड़ी रसके कारन वा ट्रेन की चपेट में आ गया लोगों का कहना है कि ट्रेन की खौन भी बज रही थी लेकिन कान में एयरफ ट्रेक के समीब काफी संख्या में लोगों की भेर जूट गई जहां लोगों ने मिरतक युवक की कही बाहर से आने की आश्रण का जताई जबके फिलहार रेल्वे पुलीस युवक की पहचान में जूट गई है गाउं में भी उसका सब को जानता है कि उपी करके इसी तरह करता था गाउं में भी उसके साथ बहुत होता था जग्रा पगड़ा है हो तेरता था अब गवरा चेकए पुलिस जिला नवकच्चे के साधुपूर गौव में पुलीस और पबलीक के बेच होई भिडंत में एक युवक कोली लगने से घायल हो गया था जबकि इस मामने को लेकर रविवार को जखमी राजीब की मा मीरा देवी ने पुलीस को क्लीन चीर दे दिया मीरा देवी ने कहा कि राजीब पुलीस की गोली से घायल नहीं हुआ था बलकि उसे किसी और ने गोली मारी थी हाला कि अब तक यह पता नहीं चल सका है कि युवप को गोली किस ने मारे। वहीं घटना को लेकर बताया ज़ुआ रहा है कि घटना के वक्त रंगरा थाने के पुलीस जब राजीब को बच्चराने के लिए पहुची तो ग्रामिनों ने पुलीस पर ही राजीब को गोली मारन में चल रहा है और आजीब की मा मीरा देवी ने पुलीस के समक्ष अपने लिखित बयान में पुलीस को घटना के लिए जिम्मेदार नहीं बताया है वहीं इसके बात मामले में पुलीस ने घ्यात अपराथियों के विरुद हात्या का प्रयास करने की प्रात्मी की दर्ज कर करती है। गंगास्नान के लिए हसारो शिब भक्तों के भीड उतरवाहिनी गंगा तट अच्कैविनात पर उम्रे। इसके बाद शर्थालू ने अच्कैविनात मंदिर सशिबलिंग पर जलाव शेक कर पूजा अर्चना के। इस तोरान हसारों की संख्या में पहुंचे शिब भक्त कावरियों ने अच्कैविनात मंदिर में पूजा अर्चना के बाद उतरवाहिनी। गंगा चल लेकर बाबा वैचनात थाम के लिए अपनी पैदल कावर यात्रा शिरू की। जबकि काफी संख्या में शिब भक्त बस से बाबा वैथनात थाम के लिए रवाना हुए। वहिस को लेकर पूरा अच्कैविनात थाम बाबा भोलीनात के जैकारों से गुंजे मान होता रहा। जबकि पूरा कावरिया पत के सरिया रंग में रंगा दिखा। जब असल दो दीन बाद विश्व प्रशिल शाबनी मेला के शिर्वात होनी है। जबकि जिलप्रेश शासन के नर्देश पर अस्थानी पदादी कारियों द्वारा गंगा घाट की वैरी कैडिंग की वैवस्था। एवं जहाज खाट में श्राबनी मेला के उद्खाटन की तैयारी जोर शोर से की जा रही है। वहीं अच्कैविनाद के पंडित कृष्ण अच्छा ने बताए कि असाड मास के अंतिन सुमबारी का विशेस महत्व हैं। और इस दिन बिहार शोरकर में आसाडी काली की पूझा होती है। आज का अखार का अंतिन सुमबार है। इसमें विशेस महत्व है कि आज के दिन जो लोग बाबा भोलेनाब से मनोकामना मांगेंगें। बिहार सरकार भले ही स्वास्ते सेवाओं की बहतर होने के दावा कर रही हो। लेकिन सरकारी अस्पतालों की हालात आज भी ठीक नहीं है। ताजा मामना बाकक के धोरहिया सामुदाइक स्वास्ती कीन देखा है। जहां बाइक दुरघटना में गंभी रूप से घायल कोई एक मरीज को स्ट्रेचर के अभाव में इलाज के लिए स्पताल के बाहा चिलचिलाती धूप में काफी देड तक इंतिसार करना पड़ा। जरसल धौरहिया थाना छेतर अंतरगर धौरहिया पंजवारा ऐसे 84 चलना मूर के समीप दो बाइक की आमने सामने की टक्कर हो गई थी जिसमें दो व्यक्ती गंभीर रूप से जख्मी हो गए और अस्थानी लोगों की मदद से दोनों घायलों को धौरहिया इस्पताल और प्रपैती थाना छेतरे के शिवान पूर गउन निवासित दिलीफ कुमार के रूप में हुई है जो एक ही बाइक से भागलपूर जा रहे थे तभी सामने से आरही तेज रफ्तार वहां ने जोड़ दाट टक्कर मारती हाला के अस्पताल के बाहर गंभीर हालत में करीब एक घंटे तक मरिश के तेज धूप में रहने से स्वास्तिक कींद्र की वैवस्था पर सवाल खड़ी करते हुए आक रोशित लोगों ने कहा कि इसमें अस्पताल प्रावंदन की लापरवाही है जबकि इसको लेकर प्रभारेश चिकिसाप पदादिकारी डॉक्टर श्या लामवर में एक्सिडेंट हो गया है कोई सिंगारपूर कोई साइकल किया है उसका उसके बाध वहां से ओटो से इलो किसी तरह को यार्मी पब्लीक इधा गया है है यहां पर और चालीस मिरट पहले हमको फोन आया हुआ है चालीस मिरट हो गया हमको आदानीस यहां आने में पाइक से और अभी तक इस्टेचर पे कोई आदमी नहीं ओटो पे जैसा का तैसा पड़ा हुआ है